जैसी जिसकी भावना पहर निकल रहे थे इसलिए मुख्य द्वार पर भीड जमा हो गई थी अचानक उन में से एक महिला बुद्ध से मिलने आई तभी उसने कहा की तथागत में नर्त की हूँ और आज नगर एक बड़े शेट के घर मेरे नृतिका कार्यक्रम पहले से तै था लेकिन में उसके बार बुद्ध के पास आया और बोला तथागत में आप से कोई बात छुपाऊंगा नहीं में भूल गया था कि आज मुझे एक जगा डाका डालने जाना है पर आज आपका उपदेश सुनने के बाद मुझे अपनी योजना याद आई और वह भी भगवान बुद्ध को धन्यव कहकर वहां से निकल जाता है डकैत के जाने के बाद धीरे धीरे चल कर एक बुड़ा व्यक्ती बुद्ध के पास आया और कहां की तथागत जिन्दगी भर बुन्यादी चीजों के पीछे भागता रहा अब मौत का सामना करने का दिन नजदी का रहा है तब मुझे लगता है कि सारी जिन्दगी यूही बेकार हो गई आपके बातों से आज मेरी आखे खुल गई और आज से में अपने सारे मोह माया छोड़कर निर्वान के लिए प्रयत्न करना चाहता हूँ जब सब लोग चले गए तब बुध ने आनन से कहा प्रवचन मैंने एक ही दिया लेकिन उसका हर किसी ने अलग-अलग मतलब निकाला और जिसकी जितनी जोली होती है उतना ही दान वह समेट पाता है सीख निर्वान प्राप्ती के लिए भी मन की जोली को उसके लायक होना होता है इसके लिए मन का शुद्ध होना बहुत जरूरी होता है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लायक शेयर और सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो